नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है फिर से। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो रोटी का चूरा है, जो आप अपने कबूतरों को डालते हैं, वो बिल्कुल बारीक कैसे करें, क्योंकि आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा हुई हुई है तो इतना मुमकिन नहीं होता है कि आप एक से दो घंटा छत पे बैठ पाएँ दोपहर के टाइम में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा धूप होने के कारण ऊपर बैठना मुश्किल हो जाता है। तो आप करिए क्या, एक मिक्सी ले लीजिए और रोटी का चूरा बनाने के लिए। और आप ये देखिए, रोटी के इसमें बड़े बड़े टुकड़े डाल दीजिए। आप घर के अंदर ही नीचे ही छत पे, नीचे ही घर में टुकड़े आप रोटी के डाल दीजिए इसके अंदर और बिल्कुल बारीक बना के तब छत पे जाइए, तो आपका ऊपर बैठने में टाइम कम लगेगा आपको। अभी मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से चूरा हो जाएगा रोटी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मिक्सी के ऊपर रख दिया है और इस जार में जो हम घर पे मिक्सी यूज़ करते हैं, जिसमें कुछ भी डाल देते हैं हम, जो अपने घर पे यूज़ होती है मिक्सी, इसी के अंदर आप रोटी डाल दीजिए, बिल्कुल बारीक चूरा कर देगी, जो आपका समय बचाएगी। धूप के अंदर आपको ज़्यादा देर बैठना नहीं पड़ेगा, घर में ही नीचे अपनी रसोई में आप ये तैयार करिए और सीधा ऊपर छत पे जाके आप कबूतरों को डाल दीजिए, जिससे कि आपका समय बच पाएगा। अभी मैं आपको चूरा दिखाता हूँ कि कैसा चूरा होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, बड़ी बड़ी दो रोटियाँ मैंने इसके अंदर डाली थी, इतना बारीक चूरा हो गया है। अब आपका सिर्फ काम ये है, इसको छत पे जाके आप अपने कबूतरों को डाल दीजिए, आपको वहाँ पे बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा। और सबसे फ़ायदेमंद ये उन भाइयों को होगा जो भाई गोले पालते हैं, जो चिकना वगैरह बनाते हैं उनका, तो वो आसानी से रोटी उनके लिए चुर गई है और कोई भी टाइम नहीं लगेगा। अब देखिए आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए रोटी के कितने बारीक टुकड़े हो गए हैं।
ये देखिए, दो से तीन मिनट आप अपनी मिक्सी में रोटी को डाल के छोड़ दीजिए, इतना बारीक चूरा हो जाएगा। अब इसके अंदर आपको एक और फ़ायदा हो सकता है, आप जो भी इसके अंदर मटेरियल डालना चाहते हो वो डाल दीजिए। जैसे गोले वाले भाई घी वगैरह डाल के चिकना बनाते हैं तो ये बेस्ट तरीका है जिससे कि टाइम नहीं लगेगा, नहीं तो उनको घंटों घंटों लग जाते थे छत पे वो मटेरियल तैयार करने के लिए। ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए आपको वीडियो बनाई गई है कि आपका समय बच पाए, गर्मी में छत पे ज़्यादा देर बैठ ना पाए। और एक मैसेज सभी भाइयों के लिए ये है कि गर्मी में जिस जो भी भाई शौक कर रहे हैं ये, वो अपने कबूतरों के लिए पानी के प्याले रखें छत पे, और कबूतरों को जो हिले हुए कबूतर हैं उन्हें खुला छोड़ें छत पे पूरे दिन के लिए, और थोड़ा सा दाना भी डाल दें बाकी पक्षियों के लिए भी कि आके जैसे जंगली कबूतर या चिड़िया भी आके खा सके और अपना पेट भर सके। क्योंकि गर्मी में मैंने अभी दो चार दिन पहले ही देखा कि कबूतर इधर उधर गिर रहे हैं, जंगली कबूतर गर्मी में पैंतालीस छियालीस डिग्री टेम्परेचर हुआ हुआ है दिल्ली के अंदर। तो आप सभी से विनती है छत पे प्याले रखें और बीमारियों से अपने कबूतरों को बचाएं। धन्यवाद अभी आप सभी लोगों का मेरे साथ जुड़ने के लिए, और सभी भाइयों को धन्यवाद करता हूँ। मेरे पाँच हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं। ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए, वीडियोस को लाइक करते रहिए। जय हिंद।